Hello friends, welcome to my channel Singh ji house. आज हम आपके लिए 24 बाई 45 का House Plan लेकर आए हैं, जिसमें आपको टू बी एच के का सेटअप देखने को मिल जाएगा। इसके प्लॉट एरिया की बात करें तो इसका फ्रंट 24 फीट एवं लेंथ 45 फीट है। आप इस House Plan से 24 बाई 45, 26 बाई 45 एवं 27 बाई 45 तक के प्लान का आइडिया ले सकते हैं। वीडियो को अंत तक पूरा देखिए, क्योंकि हम इस House Plan का फुल डिटेल आपको वॉक थ्रू के साथ दिखाएंगे, जिसमें प्रत्येक रूम की साइज़ आपको फीट और इंच में देखने को मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं हम अपने प्रोजेक्ट की ओर। फ्रंट में हमने 10 बाई 12 स्क्वायर फीट में Car Parking रखा हुआ है। साथ ही आपको फर्स्ट फ्लोर में जाने के लिए स्टेयर केस देखने को मिल जाता है। गार्डन के लिए हमने 3 फीट का स्पेस फ्रंट में दिया हुआ है। इस पार्किंग एरिया में आप स्मॉल कार इजीली पार्क कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम अपने Living room की ओर। Living room को हमने 13 फीट 8 इंच बाई 11 फीट में तैयार किया हुआ है। आपको इस हाउस का इंटीरियर डिज़ाइन कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से ज़रूर बताएं। यहाँ पर हमने Living room के राइट साइड में Dining एरिया दिया हुआ है। इसके एरिया की बात करें तो इसे हमने 6 फीट 4 इंच बाई 6 फीट 4 इंच पे तैयार किया है। साथ ही आपको फ्रंट में एलईडी पैनल देखने को मिल जाता है। साथ ही टॉप साइड में आपको एसी की फिटिंग मिल जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम अपने फर्स्ट बेडरूम की ओर। इस बेडरूम को हमने 10 बाई 10 स्क्वायर फीट एरिया में तैयार किए हुए हैं, जहां पर आप डबल साइज़ की बेड लगा सकते हैं। साथ ही आपको वेंटिलेशन के लिए विंडो देखने को मिल जाता है। इस बेडरूम में आपको एलईडी पैनल के साथ एसी की फिटिंग देखने को मिल जाती है। चलिए वापस चलते हैं हम अपने लिविंग एरिया की ओर। यहाँ पर आपको 5 सीटर सोफा के साथ टी टेबल देखने को मिल जाता है। साथ ही Dining एरिया से लगा हुआ हमने लेफ्ट साइड में सिंक की फिटिंग दी हुई है, जहाँ पर आप हैंड वॉश कर सकते हैं। इस Dining एरिया के बैक साइड में हमने कॉमन Washroom तैयार किया हुआ है, जो कि हमारा 4 फीट बाई 9 फीट है। साथ ही आपको फ्रंट में सिंक की फिटिंग के साथ राइट साइड में सीट फिटिंग दी हुई है, जिसको हमने हाफ जाली से कवर किया हुआ है। इस Washroom में हमने राइट साइड में शावर, साथ ही आपको वेंटिलेशन के लिए एक स्मॉल विंडो देखने को मिल जाता है। चलिए वापस चलते हैं। इस Washroom के लेफ्ट साइड में हमने 3 फीट का डोर दिया हुआ है ओपन एरिया में जाने के लिए। इस ओपन एरिया को आप वॉशिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर हमने वेंटिलेशन के लिए 3 फीट की गैलरी दी हुई है, जहाँ से आपको प्रॉपर वेंटिलेशन मिलता रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम अपने किचन एरिया की ओर। इस किचन एरिया की बात करें तो इसको हमने 7 फीट बाई 8 फीट पे तैयार किए हैं, जहां पर आपको वेंटिलेशन के लिए 2 विंडो देखने को मिल जाता है। काफ़ी बड़ा स्पेस है।
यहाँ पर हमने किचन के राइट साइड में सेकेंड बेडरूम दिया हुआ है, जो कि हमारा मास्टर बेडरूम है। जिसके एरिया की बात करें तो इसको हमने 10 फीट आठ इंच बाई बारह फीट में तैयार किए हैं, जहाँ पर आपको फ्रंट में ड्रेसिंग टेबल और साथ में आपको डबल साइड के बेड लगाने के लिए काफ़ी स्पेस मिल जाता है। आपको यह House Plan एवं इसका इंटीरियर डिज़ाइन कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन के माध्यम से ज़रूर बताएँ। यदि आप भी हमसे घर का नक्शा तैयार करवाना चाहते हैं तो आप अपने प्लॉट एरिया का फुल डिटेल कमेंट सेक्शन में टाइप कर हमारे पास भेजें। हम कोशिश करेंगे कि आपका वीडियो जल्द से जल्द तैयार कर हम यूट्यूब में अपलोड करें। हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करें एवं अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।